क्या आपके साथ कभी कुछ अजीब गरीब किस्मत चमकाने वाली चीजें हुई हैं, जैसे कि आपको नीचे जमीन पर गिरे पैसे मिले हो या शायद आपने कभी सही जगह पर रहकर मौके पर चौका लगा दिया हो? सुनने में ये सब कुछ दिल खुश कर देता है। अजी वहाँ कुछ ऐसे लोग हैं जो जानलेवा बाधाओं में फंसकर भी बचकर निकल गए और उनके किस्से सुनने लायक हैं। जमाने वाले ठंडे पानी में फंसकर 80 मिनट तक बिताने वाली महिला से लेकर बिना पैराशूट के चार मील नीचे गिरे एक सैनिक तक, आइए कुछ ऐसे भाग्यशाली लोगों पर नजर डालते हैं जिन्होंने अनहोनी को होनी करके दिखा दिया। स्मार्टफोन बना रखवाला। लोग हमेशा शिकायत करते हैं कि हम बेवजह ही अपने स्मार्टफोन के बहुत ज्यादा लती हो चुके हैं, लेकिन एक यूक्रेनी सैनिक है जो इस बात से असहमत होगा। एक हमले में फ्रंट लाइन में मौजूद रहने के दौरान सैनिक का दस्ता दुश्मन की भारी गोलाबारी की चपेट में आ गया और उनकी गोलियों में से एक इस सैनिक को लग गई। हालात ज्यादा खराब होने के डर से सिपाही डेक के नीचे लेटकर अपनी चोट की जांच करने लगा, लेकिन वहां कोई घातक घाव के बजाय उसे मिला ये।
Ось ось жетон. Через ксиву, через.
गोली सीधे उसके फोन से जा टकराई। अविश्वसनीय रूप से फोन के ऊपरी मेटल डॉग टैग ने 7.62 मिमी बुलेट का सारा डेडली प्रभाव को ब्लॉक करके अपने ऊपर ले लिया था। शुक्र है। अब भैया मैं दुआ करूंगा कि इस बंदे के फोन का इंश्योरेंस उसकी किस्मत जितना ही अच्छा हो। स्काई हाई स्पोर्ट्स। 1920 के दशक में स्वास्थ्य और सुरक्षा के पैमाने इतने कड़े और सख्त नहीं थे जितने कि आज हैं, इसलिए ग्लेडिस रॉय जैसी स्टंट विमन हर तरह के खतरनाक करतब दिखाने के बावजूद बच निकली, जैसे किसी बाईप्लेन का टायर बदलना जबकि वो अपनी उड़ान के बीच में हो। बाप रे, बड़ी किस्मत वाली है वो कि वो उस समय नीचे मौत की गोद में नहीं जाकर गिरी। लेकिन ग्लेडियस ने असल में एक और ज्यादा मौत को चकमा देने वाले स्टंट के साथ अपनी प्रसिद्धि हासिल की थी। अपनी साथी स्टंट विमन इवान उंगर के साथ मिलकर वो एक बाईप्लेन के पंखों पर चढ़ गई और उन्होंने तब तक प्रतीक्षा की जब तक वो हवा में आधा मील से ज्यादा ऊंचा नहीं उड़ा, और फिर वहां दोनों ने टेनिस खेलना शुरू कर दिया। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। माना तकनीकी रूप से टेनिस का कोई प्रॉपर खेल नहीं था, क्योंकि जब आप दोनों 80 मील प्रति घंटे की रफ्तार से ऊपर हवा में ट्रैवल कर रहे हो तो किसी गेंद को मारना निहायत ही असंभव है। उन दोनों के पैर विमान से बंधे हुए थे ताकि वे गलती से फिसले नहीं, लेकिन ये देखते हुए कि उन्होंने विमान को एक बेसिक ऑटो पायलट पर छोड़ दिया था तो टर्बुलेंस का एक मजबूत झटका विमान को उसके विनाश की ओर ले जा सकता था। हालांकि आश्चर्यजनक रूप से वो दोनों ना सिर्फ बिना किसी खरोंच के वहां से बच निकली, बल्कि उन्होंने एक ऐसा बहुत बार किया। ये माइल हाई क्लब फ्रेज को नई ऊंचाइयों पर ले जाता है, है ना? लेकिन मैं आपको एक ऐसी चीज के बारे में बता सकता हूँ जो विमान पर खड़े होने से बहुत ही कम जोखिम भरा है। जी हाँ, उस लाइक और सब्सक्राइब बटन को दबाना। मैं हमेशा नया और अद्भुत कंटेंट आपके लिए अपलोड करता रहता हूँ, इसलिए अगर आप ऐसा करते हैं तो आप फिर कभी भी उबने के जाल में नहीं फंसेंगे। सब कुछ कर दिया, बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं। मीटियर का पागलपन। हम सभी की कभी ना कभी अचानक से किसी झटके से रात में नींद खुली जाती है। हालांकि ये डरावना हो सकता है, पर आमतौर पर इसकी वजह दरवाजा पटकने या आपकी बिल्ली द्वारा कुछ खटखटाने जैसा हो सकता है। हालांकि जब अक्टूबर 2021 में एक रात को कैनेडियाई रूथ हैमिल्टन की अचानक से नींद उड़ी तो इसकी वजह कुछ ज़्यादा ही बुरी थी। कानों के पर्दे फाड़ने वाले एक धमाके ने रूथ को अपने बिस्तर से सीधा खड़ा कर दिया और जब ऐसा हुआ तो उसे एहसास हुआ कि उसके बाल एकदम झुलस गए। कंफ्यूजन से घबरा कर उसने अपने अंधेरे कमरे के चारों ओर देखा तो उसे अपनी छत में एक बड़ा सा छेद दिखा। हालाँकि इससे भी ज़्यादा चिंताजनक वो था जब उसने अपने तकिए पर दिल दहला देने वाली चीज़ देखी। एक लाल गर्म मुट्ठी के आकार की चट्टान जो जहाँ उसका सिर होता ना, उससे बस एक इंच से भी कम दूरी पर था। इस पर यकीन नहीं होता पर आउटर स्पेस से एक मेटेरॉइड सीधे उसके घर की छत से टकराकर उसके तकिए पर जा गिरा था। ये ध्यान में रखते हुए कि एक मेटेरॉइड चवालीस मील प्रति घंटे की तेज गति से यात्रा कर सकते हैं। ये फैक्ट कि रूथ का सर इंसानी जन्म में नहीं बदला। भाई, ये किसी चमत्कार से कम नहीं था। अब वो कहती है कि वो उस स्पेस रॉक को अपने लकी एस्केप के याद के रूप में संभाल के रखे हुए मैं अपने पोते पोतियों को प्रभावित करने के लिए ज़रूर, पर डियर ग्रैनी, क्या ये सुपर विलन की कहानी की शुरुआत तो नहीं है है ना? कड़वा ठंडा बेगन होम। अगर आपने कभी स्कीइंग की हो तो आपको पता होगा कि ये कितना चिल्ली थ्रिल होता है। दुर्भाग्य से हालाँकि ये बेहद खतरनाक भी हो सकता है, चाहे आपके पास कितना भी अनुभव क्यों ना हो। स्वीडिश रेडियोलॉजिस्ट और शौकीन स्कीयर अन्ना पेगन होम ने 1999 में एक जानलेवा तरीके से इसका पता लगाया। अन्ना नॉर्वे में नाविक पहाड़ों में अपने कुछ सहयोगियों के साथ स्कीइंग कर रही थी, जब अचानक से वो अपना नियंत्रण खो बैठी। अचानक से जब वो एक लकड़ी की गुड़िया जैसे पहाड़ से नीचे गिरने लगी, फिर वो जमी हुई बर्फ़ की आठ इंच मोटी परत के बीच में सिर की ओर गिरी और धस गई। उसका सिर और धड़ बुरी तरह से फंस गया था। उसे सांस लेने का कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। वो लगातार नीचे धंसती जा रही थी और हालाँकि उसके सहयोगी ने उसे तुरंत ढूंढ लिया, लेकिन उसे बाहर निकालना टेढ़ी खीर साबित हो रहा था। पर चमत्कारिक रूप से एना को सांस लेने के लिए बर्फ़ के नीचे एक एयर पॉकेट मिल गया, लेकिन ये कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं था। जमाने वाले ठंडे पानी में अभी भी कमर तक फंसी एना को बचाने की ज़रूरत थी और वो भी तेज़ी से। इसलिए मदद के लिए लोग घटनास्थल पर पहुँचे, लेकिन बर्फ़ इतनी मोटी थी कि इसे खोद नहीं पा रहे थे। चालीस मिनट के बाद आखिर में एना को ठंड लगी और वो बेहोश हो गई। उसी दिन उसके दिल ने धड़कना भी बंद कर दिया। इसके बावजूद चालीस और दर्दनाक मिनट लगे जब तक कि बचाव कर्मी उसे खुद का बाहर निकालने में कामयाब नहीं हो गए। वो सफल रहे, पर एना के बचने को ये आसार नहीं दिख रहे थे। उसे अस्पताल ले जाया गया। सौ से अधिक डॉक्टर्स और नर्सों की एक टीम ने उसे बचाने की कोशिश करने के लिए नौ घंटे तक शिफ्ट में काम किया। जब उसे वहाँ लाया गया था तो उसके शरीर का तापमान आश्चर्यजनक रूप से छप्पन दशमलव सात फ़ारेनहाइट था। ये उस समय का शरीर का सबसे कम तापमान दर्ज किया गया था। नौ घंटे के बाद चिकित्सा कर्मचारियों की लगातार अविश्वसनीय कोशिशों ने उसके दिल को फिर से चालू कर दिया और उसका तापमान सामान्य हो गया। और इतना ही नहीं है ना, किसी भी लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट के बिना ही इस परीक्षा से बच निकली, क्योंकि वो इतने लंबे समय तक ठंडे पानी में थी, उसके शरीर को उसके दिल के रुकने से पहले पूरी तरह से ठंडा होने का समय मिल गया था। इसका मतलब था कि उसे ज़िंदा रहने के लिए शायद ही किसी ऑक्सीजन की ज़रूरत थी। इसलिए उसका दिल फेल होने के बावजूद वो इतने लंबे समय तक जीवित रही कि डॉक्टर उसे बचा सके। दोस्तों, इसके बारे में सुनकर ही ना मेरा तो लगभग दिल सा रुक गया था। नायग्रा फॉल। मैं नायग्रा फॉल्स कभी नहीं गया, लेकिन मैं ज़रूर जाना चाहूँगा। यहाँ के तीनों झरने अपनी शानदार प्राकृतिक सुंदरता के लिए दुनिया भर में मशहूर हैं। हालाँकि मैं उनके ऊपर से पानी में कूदना और किनारे से करंट की सवारी करना कभी भी पसंद नहीं करूँगा, लेकिन कुछ खुराफाती लोगों को ये आइडिया काफ़ी पसंद है, जैसे कि ये व्यक्ति जिसने जुलाई 2019 में ठीक ऐसा ही किया था। उस दिन सुबह एक आदमी को सबसे ऊँचे फॉल की रिटेनिंग वॉल पर चढ़कर नीचे पानी में कूदते हुए देखा गया था, जिसके चलते बहता पानी उसे तेजी से किनारे की ओर घसीटकर उसे सीधा बहाने लग गया और वो खड़ी चट्टान के किनारे से एक सौ अठासी फीट नीचे गिर गया। बाप रे! और इसे और भी ज्यादा बदतर बनाने के लिए नायग्रा फॉल्स को इसके पानी के नीचे विशाल घातक बड़े पत्थरों के ढेर के लिए जाना जाता है। ग्रेट। फिर भी किसी तरह वो आदमी नीचे जमीन पर पड़ा हुआ पाया गया, बस कुछ ही मामूली चोटों के साथ। जी आपने सही अनुमान लगाया, ये पता चला वो सच में सुपरमैन था भाई। <laughs> ठीक है ठीक है, मैं बस मजाक कर रहा हूँ। हालांकि ये एक सुपर लकी एस्केप था। दोस्तों, उस समय एरी झील जो झरनों में बहती है, उसे उसके आज तक की हिस्ट्री के हाईएस्ट जल स्तर तक वो पहुंच चुकी थी। इस वजह से झील के पानी झरने की ओर सामान्य से कहीं ज्यादा तेज गति से बह रहा था। इसलिए जब वो आदमी कूदा तो वो बस किनारे पर बह गया और ज्यादा तेज फोर्स से नीचे के बोल्डर्स को पार करते हुए अपनी कहानी सुनाने के लिए जिंदा बच गया। उम्मीद है कि इसने हमारे डार्विन अवार्ड के भूखे इंसान को सिखाया होगा कि रिटेनिंग वॉल्स बचाव के लिए ही बनाया जाता है भाई। उछलती हुई बेटी। अगली बार जब आपका दिन खराब चल रहा हो तो आपको खुशी होगी कि आपने वीडियो को इतनी दूर तक देख लिया है, क्योंकि बेटी लू ओलिवियर की ये अगली कहानी इतनी वाइल्ड है कि ये आपके सबसे बुरे दिन को भी एक फेरी टेल जैसा बना देगी। ये किस्सा जुलाई 1945 में शुरू हुआ था। ये दूसरे विश्व युद्ध के कुछ आखिरी महीने थे और 20 वर्षीय बेटी एम्पायर स्टेट बिल्डिंग की 80वीं मंजिल पर लिफ्ट अटेंडेंट के रूप में काम कर रही थी। उसी वक्त एक युवा, सक्षम लेकिन अति ओवर कॉन्फिडेंट कप्तान विलियम स्मिथ अपने बी ट्वेंटी फाइव सर्विस बॉम्बर को न्यूयॉर्क शहर में वापस मिशन पर उड़ा रहे थे। मौसम बहुत ही धुंधलाया हुआ था, लेकिन स्मिथ ने उतरने की सलाह को सिरे से खारिज कर दिया। तभी अचानक बेटी ने एक जबरदस्त धमाके की आवाज सुनी। उसकी पूरी दुनिया पल भर में बिखर गई और उससे पहले ही वो समझ पाते उसके पैर हवा में थे और सीधे दीवार में धंसने से पहले वो पूरी तरह से हवा में उड़ रही थी। उसका पेल्विस, पीठ और गर्दन सब एकदम से टूट गए थे। कप्तान विलियम स्मिथ को हालांकि इससे बुरा मंजर देखना पड़ा था। कोहरे के कारण वो सही से समझ नहीं पाया कि वो कितनी ऊंची उड़ान भर रहा था। उसका विमान इमारत के किनारे से टकरा कर तबाह हो गया। ये एक ऐसी गलती थी जिसकी वजह से उसकी जान भी चली गई। इस नरसंहार पर तुरंत रिएक्ट करते हुए फर्स्ट एड कर्मी बेटी के पास पहुंचे और उसे सुरक्षा के लिए नीचे ले जाने के लिए लिफ्ट में ले जाने से पहले उसे स्ट्रेचर पर उठा लिया। लेकिन जैसे ही उन्होंने लिफ्ट चालू की तो चीजें बस से बदतर हो गईं। दुर्घटना से कमजोर हो चुके केबल अचानक से टूट गया और बुरी तरह से गिरने से पहले बेटी को एक जोरदार झटका लगा और वो लिफ्ट शाफ्ट के साथ पिचहत्तर मंजिल नीचे गिरी। ये एक हजार फुट की एक बड़ी गिरावट है और इस पर गौर फरमाए कि वो पहले भी गंभीर रूप से घायल हो चुकी थी, तो कोई ऐसी तय मौत से जिंदा कैसे निकल सकता है भाई। सुनिए, जब लिफ्ट को थामने वाले केबल टूट गए तो उनमें से भी एक हजार फीट लिफ्ट के मुकाबले में तेजी से शाफ्ट नीचे गिर गए, जिससे बेटी के नीचे गिरने से पहले ही वो नीचे टकरा गए और एक कुशन के रूप में काम किया। उसके गिरने को तेजी से कम कर दिया। दिमाग की बत्तियां गोल हो गई ना, है ना। हालांकि पस तो टूटी फूटी बेटी ने एक अविश्वसनीय रिकवरी की और बस आठ महीनों में ही पूरी तरह स्वस्थ होकर वापस काम पर लौट आई। वाह, मतलब आसमान से गिरे और सीधे लिफ्ट में जाकर अटक गए। भयानक बाढ़। माना कि हॉरर फिल्में निश्चित रूप से डरावनी होती हैं, लेकिन सबसे डरावनी चीजों में से एक जिससे मनुष्य का सामना होता है वो है प्रकृति का बल। पेरू के नागरिकों ने मार्च 2017 में ये अच्छे से देखा कि कितना भयानक रूप ले सकता है, जब इस देश पर दशकों से सबसे भयानक बाढ़ की आपदा आन पड़ी। बाढ़ के पानी के कारण एक व्यक्ति का रास्ता पूरी तरह से ब्लॉक हो जाने के बाद उसने वैसे भी इसके बीचों बीच से ड्राइविंग करने का जोखिम उठाने का फैसला किया।
जी हाँ, ये अच्छा आइडिया बिल्कुल नहीं था। सौभाग्य से वो बिना किसी गंभीर चोट के बच गया, लेकिन मैं ऐसा उसकी कार के बारे में बिल्कुल नहीं कह सकता। अरे बाप रे, कार के साथ तो बहुत ही बुरा हुआ। कोई सवाल जवाब नहीं। इस वीडियो की शुरुआत के बारे में सोचें। जी हाँ, आपको वो महिला तो पक्का याद होगी जो एक मेटोराइट की चपेट में आने से बाल बाल बची थी। माना कि वो खतरनाक था। देखो मुझे गलत मत समझना, लेकिन मेटोराइट यही करते हैं, वे आसमान से गिर जाते हैं नीचे। लेकिन भैया एक पिकअप ट्रक को आमतौर पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं करता। यही कारण है कि दक्षिण अफ्रीका के क्वामाखुथा के एक निवासी को बड़ी हैरानी हुई जब ऐसा ट्रक उसकी छत को तोड़ते हुए बेरहमी से नींद खराब कर गया। अविश्वसनीय रूप से ना तो ड्राइवर और ना ही घर का मालिक चोटिल हुए। इसे सोचकर मेरा दिमाग फट रहा है भाई। लेकिन ये देखते हुए कि पिकअप ट्रक कोई मौसम वगैरह तो है नहीं, तो ये कहानी उतनी क्रेजी है जितनी लगती है। ये पूछे जाने पर कि ये हुआ कैसे, ट्रक के चालक ने बस इतना कहा कि वो किसी प्रकार के रैंप पर चढ़ गया था और आ, बस इतना ही। हाँ भाई इतना ही। विटनेसेस का कहना है कि कार एकदम से उड़ती हुई बड़े धमाके के साथ घर के ऊपर जा गिरी। लेकिन भाई मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि ये कैसे मुमकिन है। ये सिर्फ वर्टिकली नहीं गिरी बल्कि ये पहले पीछे की ओर गिरी। क्या आपको कोई आइडिया कि ये सब कैसे हुआ होगा? अगर है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आके बताएँ। लोन रेंजर। जब मैं छोटा बच्चा था तो मैं एक लोकल किराने की दुकान में खो गया था और इसके बारे में तो सोचकर कई दिनों तक रोता ही रहा। इसलिए अगर मैं गलती से जीवन या मौत की स्थिति में फंस जाता ना तो मुझे यकीन है कि मेरा तो भैया खेल ही खत्म होता। लेकिन युवा एजे एल्फ्लाक जाहिर तौर पर किसी दूसरी मिट्टी के बने हुए हैं। 2021 के आखिर में इस 3 वर्षीय ऑस्ट्रेलियाई लड़के ने उस समय दहशत फैला दी जब उसके माता पिता को पता चला कि वो अपने न्यू साउथ वेल्स के घर से लापता हो गया। एक बड़े तलाशी अभियान को कार्रवाई के लिए चुना गया, लेकिन 3 दिनों के बाद मिलने की उम्मीद खत्म होने लगी। फिर अविश्वसनीय रूप से ये लड़का अपने घर से सिर्फ आधा मील की दूरी पर ही गया, जिंदा और एक स्थानीय नाले से पानी पीता हुआ नजर आया। हालाँकि वो बस जिंदा ही नहीं था बल्कि इस दुर्दशा में भी एकदम तनाव मुक्त और संतुष्ट लग रहा था। एजे को ऑटिज्म है और रिसर्चर्स का मानना है कि इससे ही उसे 3 दिन की मुश्किल से बचने में मदद मिली। जाहिर है ऑटिस्टिक बच्चे अक्सर दूसरों की तुलना में खतरे के बारे में कम जागरूक होते हैं और उन्हें नई चीजें तलाशने में भी ज्यादा मजा आता है। वे दर्द के प्रति कम सेंसिटिव होने के भी ज्यादा संभावना रखते हैं, तो ये सब निश्चित रूप से मददगार रहा होगा। ये देखते हुए कि ऑस्ट्रेलियाई झाड़ी अपने गंदा काटने वाले कीड़ों और तापमान में कठोर गिरावट के लिए जानी जाती है, इसलिए हम में से ज्यादातर लोगों की तरह घबराने के बजाय युवा एजे ने अपने आप को शांत रखा और इसमें ही खुश रहा जब तक कि वो मिल नहीं गया। अरे मेरे छोटे शेर, वाह। बरसता हुआ आदमी। आप ये मान सकते हैं कि विश्व युद्ध दो से जिंदा बाहर आने वाला हर व्यक्ति बहुत ज्यादा भाग्यशाली था, लेकिन एक अमेरिकी ball bush gunner Alan Magee ने सच में अपनी किस्मत को आजमाने की हदें पार कर दी थी। मैगी 1943 में जर्मनी के कब्जे वाले फ्रांस के ऊपर उड़ रहे अपने बी सेवनटीन बम्बर के बॉल बुर्ज में था, जब अचानक से उसका विमान विरोधी आग की चपेट में आ गया। बिना समय बर्बाद किए वो अपने पैराशूट को लेने के लिए बुर्ज से निकलकर विमान के मुख्य भाग में चढ़ गया, लेकिन जल्दी उसकी धड़कनें रुक गईं जब उसने महसूस किया कि पैराशूट तबाह हो गया।
फिर विमान और भी ज्यादा आग की चपेट में आ गया, जिससे उसके दाहिने पंख का पूरा हिस्सा उड़ गया। अफरा तफरी मच गई और विमान घटक के नीचे के घुमाव में फंस गया। इससे पहले कि मैगी कुछ और कर पाता, ऑक्सीजन की कमी के कारण वो बेहोश हो गया। लेकिन जैसे ही बी सेवनटीन में विस्फोट होने वाला था तो उसके तेज घुमाव के बल ने उसे अचानक से साइड से बाहर फेंक दिया। बेहोश मैगी हवा में उछला और चार मील से भी ज्यादा नीचे अपनी निश्चित कयामत तक जा गिरा। फिर यहाँ पर आया एक ट्विस्ट। बॉल बुर्ज गनर सीधे जमीन से टकराने के बजाय सेंट नजाया रेलवे स्टेशन की कांच की छत से टकराया और चमत्कारिक रूप से यही वो चीज थी जिसने उसको बचा लिया। अट्ठाईस छर्रों के साथ कई टूटी हुई हड्डियां और उसके शरीर को गंभीर नुकसान के बावजूद मैगी किसी तरह जिंदा बच गया। कांच ने उसके गिरने की फोर्स को कम कर दिया था, जिससे वो पैनकेक बनने से बच गया। युद्ध के कैदी के रूप में लिए जाने के बाद उन्हें मेडिकल ट्रीटमेंट दिया गया और युद्ध के अंत तक फांसीवादी कब्जे वाले फ्रांस में रहे और अंत में वो चौरासी वर्षीय ग्रैंड ओल्ड एज तक जिंदा रहे। पोते पोतियों को सुनाने के लिए मस्त कहानी है ये तो, है ना। बवंडर का आतंक। रहने के लिए नई जगह खोजते समय मैं कुछ खास चीजों की तलाश में रहता हूँ। एक अच्छा घर, एक दोस्ताना पड़ोस और घातक बवंडर अनहोनी की कमी। लेकिन अगर आप टेक्सास में रहते तो उनको खोजना मुश्किल है जिन्हें ये तीनों चीजें मिली हों। मार्च 2022 में 16 वर्षीय रिले लियोन ने इस सच को एक बुरे लेसन से सीखा। किशोर एलिक्टन टेक्सास में एक नौकरी के इंटरव्यू से वापस लौट रहा था, तभी उसने अचानक अपने पिकअप ट्रक के पिछले हिस्से के ऊपर की खिंचाव वाले झटके भी महसूस किए। इससे पहले वो कुछ रिएक्ट कर पाता, पूरी कार के यही हाल होगा और राइली पूरी तरह से जमीन से ऊपर उड़ रहा था। अपनी डियर जिंदगी की सलामती के लिए वो स्टीयरिंग व्हील को जोर से पकड़े हुआ था, जबकि उसकी गाड़ी पूरी तरह से हवा में लहराकर वापस नीचे जमीन पर साइड के बल दुर्घटनाग्रस्त हो गई। लेकिन कहानी अभी खत्म नहीं हुई थी। जैसे ही राइली ने पहिए को पकड़ना जारी रखा तो ट्रक अपनी धुरी पर घूमने लगा, मानो जैसे बच्चों का कोई खिलौना हो। इस भयानक खतरे की सवारी कुछ सेकंड बाद ट्रक वापस जमीन से ऊपर उठकर न जाने कैसे फिर से चारों पहियों पर जाकर टिक गया। बिना समय बर्बाद किए रायली आप देखा ना था अपनी सुरक्षा के लिए एकदम बवंडर से दूर निकल गए। चिकित्सा देखभाल की आवश्यकता के बावजूद मुझे ये कहते हुए खुशी हो रही है कि अब वो एक भला चंगा आदमी है। हालांकि उस ट्रक को नए पेंट जॉब की जरूरत पड़ ही गई है मेरे भाई। फ्रिज का डर। मैं आपके बारे में तो नहीं जानता, लेकिन अगर मैं एक छोटी बंद जगह में हूं तो मुझे क्लस्ट्रोफोबिक होने का खतरा है। यही कारण है कि अगर मैं अप्रैल 2022 में एक 11 वर्षीय फिलिपिनो लड़की की स्थिति में होता तो मैं शायद अपनी जान गंवा चुका होता। फिलीपींस सभी प्रकार के एक्सट्रीम मौसम से जूझता है और महीने एक विशाल ट्रॉपिकल तूफान पूरे देश में कहर बरपा रहा था। सीजे नाम का लड़का अपने परिवार के साथ तूफान से बचने के लिए घर पर था, तभी कुछ अविश्वसनीय हुआ। एक विशाल मड स्लाइड सीधे घर के बगल से जा टकराया, जिससे दीवार टूटने के साथ पूरी इमारत भी तबाह हो गई। किस्मत से सीजे शुरुआती विस्फोट से चोटिल नहीं हुआ था और वो अपने तेज दिमाग का इस्तेमाल करके सीधे रसोई के शरण में जा पहुंचा। अरे मानो ना मानो, फ्रिज के अंदर चढ़कर छिप गया वो, सारा खाना निकालकर अंदर घुसकर और अपने पीछे का दरवाजा बंद करके। सीजे ने खुद को प्रचंड तूफान से बचाने में कामयाबी हासिल की, लेकिन उसकी परीक्षा भी खत्म नहीं हुई थी। अपने छोटे स्याह काले चैम्बर से वो उस तूफान की आवाज सुन सकता था जो बाहर सब कुछ बर्बाद कर रहा था, और ये घंटों तक चलता रहा, जिससे फ्रिज हवा में उड़ा और सीजे की टांग टूट गई। लेकिन ये लड़का नहीं हिला और आखिर में तूफान के थमने से पहले वो कुल 20 घंटे तक अंदर पड़ा रहा। इसलिए जब तक एक बचाव दल फिर उस घटनास्थल पर पहुंचा, तब तक आप शर्त लगा सकते हैं कि बेचारा बच्चा अपनी खुद की बनाई जेल से बाहर निकाले जाने पर बहुत ही खुश था। फ्रिज में होने की वजह से बाकी का तो पता नहीं, पर वो ठंडा जरूर हो गया था।
दोहरा झटका। हम सभी जानते हैं कि बेघरों की तुलना में किसी की भी ज्यादा बुरी किस्मत नहीं हो सकती, लेकिन कभी-कभी सबसे बदकिस्मत लोगों को भी एक या दो हड्डियां परोस दी जाती हैं। रॉबर्ट की तरह डेनवर का वो बेघर आदमी जो 2008 के पतझड़ में अपनी साइकिल से सड़क पार कर रहा था, तभी अचानक एक लापरवाह ड्राइवर सीधे उससे टकरा गया और उसे जमीन पर गिरा दिया। लेकिन ये देखने के लिए रुकने की बजाय कि वो ठीक है या नहीं, उन्होंने फिर से गाड़ी चलाई। घटिया आदमी कहीं का। हालांकि रॉबर्ट की खुशकिस्मती की पहली किस्त में एक राहगीर ने उसके लिए एक एम्बुलेंस बुलाने की कृपा की और अस्पताल पहुंचने पर यह पाया कि उसे केवल मामूली चोटें आई थी। अब एक कार से टकरा जाना और उसमें से बस एक खरोंच के साथ बाहर आना बहुत ही भाग्यशाली है। हालांकि रॉबर्ट साफ तौर से बस इतने ही खुश नहीं थे। अस्पताल में कुछ घंटे बिताने के बाद और सुबह जल्दी छुट्टी मिलने के बाद वो अपनी बाइक पर वापस आ गया और साइकिल चलाते हुए वो एक रेलवे पुल तक जा पहुंचा। दूर से वो एक ट्रेन की रोशनी को आते हुए देख सकता था, लेकिन भाई निश्चित रूप से वो फिर से नहीं टकरा सकता था, है ना। खुद को पार पहुंचाने के लिए काफी समय होने का अनुमान लगाते हुए रॉबर्ट अपनी बाइक से उतर गया और पटरियों के पार भागने लगा। हालांकि जाहिर तौर पर उन्होंने गलत फैसला किया था। इससे पहले कि वो दूसरी तरफ जा पाता, ट्रेन उसके पिछले हिस्से में जाके घुस गई और पटाख से वो पुल के बाहर नीचे पानी में गिर गया। बाप रे! पर किसी चमत्कार से इस नीचे की खाड़ी में बस दस फुट की ही गिरावट थी और रॉबर्ट फिर से गंभीर चोट से बचने में कामयाब रहे। माना कि उसका समय भाग्यशाली रहा, लेकिन यहाँ कहीं ना कहीं एक सबक है, जब ट्रेन आपकी ओर आ रही हो तो रेलवे पुल पार करने की बिल्कुल ना करें। याद रहेगा कि नहीं? बीच में जा फंसे। चाहे आप ड्राइव करते हो या नहीं, पर किसी कार दुर्घटना में शामिल होने का आइडिया लगभग सभी के लिए भयानक है। हालांकि कुछ दुर्घटनाएं दूसरों की तुलना में मददगार होती हैं, जैसे वो जानलेवा दुर्घटना जिसमें काल्बे विटबी शामिल थे। जनवरी 2015 में एक फॉगी रात में काल्बे ऑरेगन के इंटरस्टेट में गाड़ी चला रहा था कि तभी उसके सामने एक सेमी ट्रक नियंत्रण से बाहर हो गया और जाम हो गया। कालेब समय पर गति को धीमा न करने की वजह से अपनी पिकअप को पलटते हुए सीधे उसके पिछले हिस्से से जा टकराया। ये अपने आप में काफी चौंकाने वाला है, लेकिन आगे जो हुआ वो उससे खतरनाक था। जैसे ही कालेब भयभीत होकर देख रहा था कि तभी ना जाने कहां से एक दूसरा ट्रैक्टर ट्रेलर उसके पीछे से आकर टकरा गया। उसने अपनी आंखें बंद कर ली, स्टीयरिंग व्हील को पकड़ लिया और फिर बूम धमाका हुआ और एक और डरावनी दुर्घटना हो गई। धातु और कांच उसके चारों ओर उखड़ कर हर तरफ बिखर गए थे। जैसे ही वो दूसरा ट्रक पहले से टकराया, कालेब अब दोनों ट्रक के बीच में फंसा हुआ था। उसका पिकअप सोडा कैन की तरह कुचला गया और फिर भी किसी तरह कालेब इन सब के बीच में जिंदा बचा हुआ था। असल में उसे बमुश्किल से एक खरोंच आई थी। हालांकि अभी भी मेरे सबसे बुरे सपने में से ये कुछ एक दिखाई देता है। इसके बावजूद उसे तबाह पड़े वाहन से बाहर निकालने में मदद मिली और कहानी सुनाने के लिए वो जिंदा रहा। पर कैसे? खैर, कालेब को अपने जीवन के लिए क्रम्पल जोन को शुक्रगुजार कहना चाहिए। ये कार पर ऐसे क्षेत्र हैं जो बाकी की तुलना में उद्देश्यपूर्ण रूप से कमजोर बनाए जाते हैं, ताकि अगर आप दुर्घटनाग्रस्त हो जाएं तो वे महत्वपूर्ण बिट्स के बजाय आपके आसपास के हिस्सों की तरह पिचक जाएं। और उन्होंने निश्चित रूप से कालेब के लिए अपना काम किया। उन्होंने दुर्घटना के सभी प्रभाव को एब्जॉर्ब कर लिया ताकि उसकी सीट और उसकी शरीर बरकरार बची रहे। भाई ये बनी ना अब एक कॉम्पैक्ट कार।
साहसी डिक, आपने टाइटैनिक नाम के एक कुख्यात क्रूज के जहाज के बारे में जरूर सुना होगा, पर आपने शायद इससे सबसे बहादुर यात्रियों में से एक डिक विलियम्स के बारे में नहीं सुना होगा। डिक एक अमेरिकी टेनिस खिलाड़ी थे। जब वे अप्रैल 1912 में अपने पिता चार्ल्स के साथ जहाज पर सवार हुए तो उनको नहीं पता था कि उनके साथ आगे क्या होने वाला है। जब जहाज आइसबर्ग से जाकर टकराया तो डिक और उसके पिता दोनों जितना हो सके उतने लंबे समय तक उसमें सवार रहे, जिससे वे सभी की सुरक्षा मदद कर सकें। डिक ने भी दरवाजे को तोड़कर एक फंसे हुए यात्री को अपने केबिन से आजाद कर लिया। फिर जहाज के पूरी तरह से डूबने से ठीक पहले पिता और पुत्र दोनों पानी में कूद गए। ये दिल दहला देने वाला है, पर चार्ल्स बचा नहीं, क्योंकि जहाज से एक विशाल फनल उसके कूदते ही उसके ऊपर जा गिरा। डिक हालांकि एक लाइफ बोट में तैरने में कामयाब रहे और कुछ अन्य बचे लोगों के साथ उसमें सवार हो गए, लेकिन अंदर आने पर उन्हें खुद को बर्फ के एक ठंडे पानी में घुटने तक फंसा हुआ पाया, जैसे बाहर फेंकने के लिए वहां कुछ भी नहीं था। अपने नंगे हाथों का उपयोग करना अविश्वसनीय रूप से दर्दनाक होता है और इसलिए घंटों तक डिक और अन्य बचे हुए लोग ठंडे पानी में ऐसे ही कांपते रहे। आखिरकार उनको बचा लिया गया, लेकिन भयानक ठंड ने डिक को उसके दोनों पैरों में गंभीर फ्रोस्ट बाइट के साथ छोड़ दिया। डॉक्टर जिद कर रहे थे कि उन्हें काटने की खासी जरूरत है, लेकिन डिक बस लेट कर तमाशा नहीं देखने वाले थे, बिल्कुल नहीं। उन्होंने ऑपरेशन से इनकार कर दिया और इसके बजाय उन्होंने अपने पैरों में सर्कुलेशन बनाए रखने के लिए खुद को हर दो घंटे में खड़े होने और चलने के लिए मजबूर किया, जो नरक की सभी यातनाओं से ज्यादा दर्दनाक था। आश्चर्यजनक रूप से ये पैंतरा काम कर गया। डिक ने न सिर्फ पूरी तरह से रिकवरी की, बल्कि उन्होंने 1921 के ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतकर एक सफल टेनिस करियर भी बनाया। और हाँ, उन्होंने पहले विश्व युद्ध में लड़ाई भी लड़ी, जहां अपनी उपलब्धियों के लिए कई सेवा पदक भी अर्जित किए। हाँ, डिक ने न सिर्फ असंभव को संभव बनाया, बल्कि अपना परचम भी लहराया। क्लोजेस्ट कॉल्स। मेरी क्लोज कॉल्स पता क्या थी? जब मैंने पादा और मुझे हल्का हल्का गीला महसूस होने लगा, <laughs> पर किस्मत से अंदर का सारा गलत रास्ते से बाहर नहीं आया। हालांकि कुछ लोगों का निश्चित रूप से ज्यादा करीबी और डडली कॉल था। इस आदमी की तरह जो अपने सामने के बगीचे में स्प्रिंकलर बदल रहा था, तभी अचानक से उसके साथ कुछ ऐसा हुआ। शुक्र है उसकी जान बाल बाल बची, पर खतरे जितने करीब दिखते ना उतने करीब होते भी हैं। हालांकि विस्कॉन्सिन के इस आदमी ने निश्चित रूप से इसे और भी करीब से देखने का अच्छा प्रयास किया। बस जरा सी और देरी और वो ठीक वहीं नीचे होता जहां ऊपर से पेड़ गिरा था। यार मुझे यकीन है कि जान बचने के बाद वो काफी रिलीफ महसूस कर रहा होगा। लेकिन जान को जोखिम में डालने वाले चूंकि सभी लोग पेड़ से संबंधित नहीं है, इस अप्रेंटिस को ले लिए जो कुछ पीसने में व्यस्त था जब स्टील का पहिया धड़ाम से टूटा, हवा में उड़ा और सीधे उसके छज्जे में टकराया। एक इंच और, और वो सीधे उसकी आंख में धंस जाता। भाई बाप रे, यहाँ तो मौत काफी करीब थी। हालांकि कम से कम वो एक जलती हुई इमारत के टॉप पर नहीं फंसे थे। भाई वाह, डेनमार्क के रोडोवरे में इस बदकिस्मत छत वाले ने खुद को तब फंसा हुआ पाया जब ये छह मंजिला गगनचुंबी इमारत में आग लग गई और वो धीरे धीरे ऊपर की ओर जल रही थी। आश्चर्यजनक रूप से एक तेज तर्रार क्रेन चालक ने अपने हुक को टावर की छत से जोड़ दिया ताकि ये आदमी उस पर कूद सके और सुरक्षित नीचे उतर सके। डियर जीवन के लिए कभी हवा में भी लटकना पड़ता है बस। और अंत में आपको क्या लगता है कि ये क्या है? नहीं पता? ठीक है, ये एक ब्रिटिश शाही नौसेना का जहाज है जो 1100 टन कंबस्टेबल ईंधन से लदा हुआ है और ये इसका एंकर है जो एक पुराने अनएक्सप्लोरेटेड टारपीडो में मजबूती से फंसा है। ओह बाप रे, जब जहाज़ के चालक दल ने नौकायन के लिए इसे तैयार करके एंकर को ऊपर खींचा तो उन्होंने एहसास हुआ कि उन्होंने अनजाने में इसे टापीडो पर गिरा दिया था, जो डॉकिंग करते समय 1980 के दशक के समुद्र के तल पर ही पड़ा हुआ था। यहाँ तक कि पुराने टॉर्पीडो को ध्यान में रखते हुए अभी भी विस्फोट हो सकता है। ये बेहद भाग्यशाली है कि बोर्ड पर हर कोई एक ही पीस में सलामत बच निकला। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही काफ़ी है। इसमें से किस क्रेजी कहानी ने आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित किया और क्या आप किसी को जानते हैं जो इस तरह की असंभव बाधाओं से बच गया हो, जिसे हम अपने अगले वीडियो में दिखा सकें? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बताएँ और देखने के लिए शुक्रिया।